आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स आज के पांच खबार आपको दिखाते हैं आपके स्री लंका देवरी पाड़ा के रहने वाले गफार अनवर इबराहीम खान 40 वर्षिय की करंट लगने से मौत हो गई है चरनी पाड़ा पापा का नाका पर नाले का काम ब्रेकर मसीन से करीब 5 बजे के वक्त गड़ा कर रहे थे जिसमें पानी भी था मगर उसमें बताया जा रहा है कि पानी में करंट होने के वज़े से मौत हो गई है शव को कलवा सिवाजी अस्पताल पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया गया है गफार के तीन बच्चे भी है इस हाथसे के बाद गफार की पत्नी ने क्या कुछ कहा है पापा के नाके पे गए थे काम करने के लिए उसके बाद में उनको मशीन चलाने लगे तो उनका करन लगा करन लगने से उनका दम गया नाले में वो जोर से चिला तो उनका दम गया बिरेकल मशीन चला रहे थे कड़ा कोदने के दर तो उनका दम गया कितने बच्चे हैं आपके तीन है नए उनको फिक्स में रखाता हूँ उसने बोला था मैं फिक्स में रख रहा हूँ भाबी बोले तो मैं ठीक है फिक्स में रहा हूँ इन दो मैं बोले अच्छा है फिक्स में रख रहे तो आज ऐसा होगा उनके साथ मैंने तो उसके साथ में आता तो हो बलाने के लिए उसका नाम मारोती है और एक अनम जब्रे संस mr आता तो दिलाने हुआ तो उनका लंका में उग ूंको यह ता करने वाले तसकर को गिरफतार किया है एपी आई मंगेस बोट से को गुप्त जानकारी मिली थे कि मुम्रा बाइपास पर एक बिक्त मादक पदार्थ बेचने के लिए आने वाला है मंगरवार रात को घेरा बंदी कर 45 किलो 700 गराम गांजे के साथ नसे के सवधागर इर्साद इकवाल इनामदार 35 वर्षिय को गिरफतार किया गया है इसके कीमत 5,95,930 रुपे बताई जा रही है बाइपास उननीस को शाम को हमारे डीबी टीम एपिया बोर से लोकंडे और उनके सभी सवधियों को एक टीप मिले थी कि मुम्रा बाइपैस पे एक आदमी उसके साथ में सवधियोगी के साथ में गांजे लेकर आ रहा है उस हिसाब से रात को सवादस बजे वहाँ पियाय मुझावर साब और उनके टीम ने वहाँ छापा मारा था वहाँ 49 किलो 700 ग्रैम ने और एप्राउजिमेट 6 लाग का गांजा रिकॉर हुआ है उसके उपर इर्शाद इकबाल इनमदार ये पिसवली का रने वाला एक अल्यान का उसको अरेश्ट किया हुआ है और उसके कहे मुताब कि एक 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 विज जो उसकी साथ से वो परा रहा रहे अभी वो मिली नहीं है वो परतुर की रहने डिश्टिक जालना की रहने वाली है वहां से वो गांजा लाती है उदर से अभी तक जो जानकारी प्राइमरी मिली है कि वो साथ से गांजा आता है ऐसा उनका कहना है और ये बाई ट्रेन लाया था ऐसा एकुज ने बुलाए एकुज को आज पी आए वड़त कर साब ने कोड में प्रोडूस किया था और अठा मही तक उसका PCR में लाए आगे के जाज के लिए महराश के ठाने सहर में बुदवार की सुबा एक कार नाले की पाइप लाइन बिछाने के लिए खोदे गए गड़े में गिर गई ठाने के गोड़ बंदर की तरफ सचिन काकोड कर जा रहे थे तभी कार रास्ते में नाले की पाइप लाइन के लिए खोदाई की गई गड़े म बीच में निर्कंट से गोडबंदर की तरब जो रस्ता जाता है वही रस्ते पे मुल्लाबाग बस डेपो के साम बाजू में ठाने महानगर पलेका मलन इसारन का काम चलो है अंडरग्राउंड पाइक डेन का काम चलो है वही वहां पे सच्चिंग सुनिल कापोड का यह आरेट पर निकाला गया और बाहर निकालने के बाद उनको बेहतने आश्पिटल लेकर जाने के लिए उनको देट्रमेंट उनको देट गोशिद खिया है अर उसके लिए चित्रसर पूलिस्टिशिन में अच्चर नमबर 23 अब इस की अविड़ा पूरा इंकवर ऑघ़्ा होई मुम्रा टोल नाके के पास फैसल शेक नामक युवक का एक्सिडेंट हो गया है जिसमें युवक घंबी रोप से घायल बताया जा रहा है युवक को नस्दिकी अस्पताल में इलाज के लिए भेद दिया गया है फैसल शेक कुरला का रहने वाला बताया जा रहा है कापियों के छुटी के दोरान मुंबई से पूने के लिए यात्रा करने वालों के लिए बड़ी खबर है मुंबई पूने एक्सपेस हाइवे पर साथ दिनों तक 15-15 मिनट का ब्लॉक रखा गया है 14 माई से 17 माई और 21 माई के बीश 23 माई तक आयोजित किया गया है पूने एक्सपेस हाइवे पर पत्थर हटाने का काम किया जाएगा इस दोरान तले गाउट टोलनाका से राश्ट्रिये महा मार्ग 4 का इस्तमाल किया जा सकता है समाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाट टाइम्स